पूरा विश्व जो है दोस्तों कोविड की महामारी से गुजर रहा है और उस समय पे कई सारे देश ऐसे हैं जो आपस में कॉन्फ्लिक्ट में गुजर रहे हैं, जैसे कि रशिया यूक्रेन हो गया आपका, इसराइल और सीरिया अब तो एक दूसरे को मिसाइल ही दागने में लगे हुए हैं, इधर चाइना और इंडिया का इशू चल रहा था। ये सारी की सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आने वाले समय में कैसा Geopolitics ऑर्डर कैसे रहना है, वर्ल्ड में पावर ऑर्डर कैसे रहने वाला है, ये सारी चीज़ें बहुत कुछ डिसाइड करेंगी, क्योंकि इन सब चीज़ों में कहीं ना कहीं यूएसए और रशिया दोनों के दोनों इन्वॉल्व हैं इस पूरे के पूरे सिनेरियो, पूरे वर्ल्ड में जहां पे भी कुछ भी हो रहा है, रशिया और यूएस उसका एंगल उसमें है दोस्तों। और दूसरी चीज, जिस रीजन के बारे में हम बात कर रहे हैं, बार बार जिस रीजन के बारे में बात करते हैं, वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। I know आप सभी मेरी इस चीज को लाइटली लेते हैं, इतना ज्यादा फोकस रोके उस चीज को नहीं समझते होंगे, लेकिन जो मिडल ईस्ट वेस्ट एशिया की जिसकी बात मैं बार बार आपसे करता रहता हूँ, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसराइल और सीरिया दोनों के दोनों एक दूसरे के ऊपर क्या कर रहे हैं, मिसाइल दाग रहे हैं। क्या है रीजन, सारी चीज़ें, बैकग्राउंड क्या है, अभी क्या चल रहा है, डेवलपमेंट। अभी भी आज भी हिंदू न्यूज़पेपर में एडिटोरियल था, एक आर्टिकल था जिसके अंदर में लिखा हुआ था कि इसराइल ने सीरिया के ऊपर मिसाइल दाग दी है। तो आखिर पीछे है क्या, सारी चीज़ें हम सारी की सारी चीज़ें जानेंगे इस वीडियो के अंदर में। दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है UPSC 101 चैनल पे। मेरा नाम Prashant Tiwari है और ये देखिए आपके सामने, ये देखिए वीडियो, मतलब कैसे कैसे मिसाइल्स दागी जा रही है। ये पूरी कहानी मैं बताता हूँ। पहले सीरिया ने क्या किया, सीरिया ने इसराइल के ऊपर में दागी मिसाइल, फिर उसके पलटवार में इसराइल ने क्या किया, सीरिया के ऊपर ही मिसाइल दाग दी, बिल्कुल प्रिसाइज उसके अंदर में सारी की सारी चीज़ों के अंदर। गुड आफ्टरनून दोस्तों, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून सभी को, गुड आफ्टरनून। बस ध्यान रखिए अपना, ज़्यादा ज़्यादा चैट चूट नहीं करनी है क्योंकि बहुत कम टाइम होता है अपने पास में, और आप सभी को पता है सारी चीज़ें कि अपने पास में अभी दोपहर वाला आपको बता ही रखा है सारा सेटअप का सिस्टम, तो वो है। अपना ध्यान रखिए। गुड आफ्टरनून सभी को पता है मुझे, आप सभी के चैट कमेंट आ रहे हैं गुड आफ्टरनून के, ठीक है दोस्तों। और यूपीएस आपका UPSC 101 चैनल है और ये Unacademy प्लेटफॉर्म की तरफ से आपके लिए चीज़ है। Prashant Tiwari नाम है मेरा, आप सभी जानते ही हैं। UPSC CSE दोस्तों मेगा Subscription ऑफर चल रहा है। इसके अंदर में अगर आप वन ईयर का Subscription लेते हैं तो दो हज़ार बाईस तक के प्रीलिम्स का एक्सेस मिल जाएगा। टू ईयर का अगर आप Subscription लेते हैं तो दो हज़ार तेईस तक के प्रीलिम्स का आपको एक्सेस मिल जाएगा। कोड क्या अप्लाई करना है, P R A S H, ये कोड अप्लाई करना है आपको। आप सभी के सभी यहाँ पे इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये रहा रीजन। ये रीजन जो है दोस्तों मैप के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड में जो ऑर्डर इस समय चल रहा है, ज़्यादातर जो गतिविधियां यहाँ से चल रही हैं, मतलब जो वर्ल्ड में चीज़ें चल रही हैं, वो मैक्सिमम रीजन यही ये, ये वाला मिडल ईस्ट जिसको बोलते हैं, सेंट्रल एशिया भी बोल देते हैं इसको, गल्फ रीजन भी बोल देते हैं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। एंड प्लीज़ मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है आप सबसे, एक बार दोबारा से कह रहा हूँ, इस रीजन को, इस मैप को डाउनलोड करके दस बार बीस बार इसको देखते रहिए। आपके एग्जाम में यहाँ से कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर बनेगा।
दरअसल बात कर रहे हैं हम सीरिया की और बात कर रहे हैं हम इसराइल की, इन दोनों हिस्सों के बारे में बात कर रहे हैं। कहानी बहुत पुरानी है, आपको पता है दोस्तों, इसके पीछे मतलब इसराइल और सीरिया और पूरे अरब कंट्रीज के बीच में जो वॉर है, सिचुएशन है, ये बहुत पुराना समय चल रहा है, लेकिन हाल ही फिलहाल में ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो चुकी हैं सारी चीज़ें। कहानी ये है कि जैसे आप जानते होंगे नॉन अब्राहमिक रिलीजन और अब्राहमिक रिलीजन, ऐसे करके दो रिलीजन है, दो रिलीजन्स को, धर्मों को दो हिस्सों में बांट रखा है। तो नॉन अब्राहमिक रिलीजन कौन कौन से होगी, जैसे हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, ये सारी चीज़ें होगी, जैनिज्म वगैरह। और अब्राहमिक रिलीजन जो है आपका क्या हो गया, आपका जुएडिज्म हो गया। सबसे पहले जुएडिज्म आया, फिर क्रिश्चियनिटी, फिर उसके बाद में इस्लाम, ये तीनों के तीनों है। और तीनों का दोस्तों यहाँ से रिलेशन है कहाँ से, इसराइल से। तीनों रिलीजन का रिलेशन है यहाँ से इसराइल से रिलेशन है। और जो कॉन्फ्लिक्ट की वजह है, जो ये वॉर की सिचुएशन लगातार बन रही है, यहीं से है। तो इसराइल में अभी जो है ज्यूश है, जूडिज्म, जूडिज्म जिसको जो करते हैं फॉलो, सिर्फ एकमात्र देश यही है। क्या हुआ था 1948 से पहले, यानी कि वर्ल्ड वॉर वन से भी पहले, 1914 से पहले, इनको ऑलमोस्ट मान के चलिए ज्यूश को हर कोई मार मार के भगाता था। पूरे 2000 साल के लिए इनको परसुएट किया गया, प्रोसिक्यूट किया गया। फिर उसके बाद में इन्होंने कहा कि नहीं, हम अपनी जो जेरूशलम है दोस्तों, फिर समझिए तीनों के तीनों रिलीजन के लिए जेरूशलम जो एक जगह है कहाँ पर, इसराइल के अंदर में, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्या हुआ, इन्होंने क्या किया, फिर वर्ल्ड वॉर टू के बाद में काफ़ी ज़्यादा ज़मीनें खरीदने लग गए यहाँ पर, और उसके बाद ज़मीनें खरीदते खरीदते इन्होंने क्या किया, इसके ऊपर में अपने ज़्यादा हो गए, ज्यूज ज़्यादा हो गए। फिर उसके बाद पैलेस्टीन के साथ में इन्होंने वॉर लड़ी, इजिप्ट के साथ में वॉर हुई इनकी, यहाँ पर इस अरब के साथ वॉर हुई, सीरिया के साथ, फिर इन्होंने सारे के सारे रीजन पे क्या किया, कब्जा कर लिया। तो इस समय पे ज्यूश के हाथ में है आपका इसराइल है, इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काफ़ी सारे कोशिश करी जा रही है कि इनके बीच में आपस में सुलह हो जाए, और इस समय यूएई के साथ में भी हो रही हैं, सारी चीज़ें हो रही हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा मैंने आपको ब्रीफ बैकग्राउंड देने की कोशिश करी पूरे रीजन के बारे में। अब अगर रीजन को समझना चाहें, ये देखिए बात हो रही है यहाँ से इसराइल से मिसाइल दागी गई सीरिया के ऊपर में, और सीरिया से मिसाइल दागी यहाँ पर। अब इस समय मैं आपको समझा देना चाहता हूँ, क्योंकि जो ये है पूरा का पूरा ये मैप के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारा प्यारा भारत है, ये देखो मैप पे समझो, ये हमारा प्यारा भारत है। जब उसके इधर की तरफ आएंगे तो ये देखो पाकिस्तान हो गया, ये रहा अफगानिस्तान, ये रहा तुर्कमेनिस्तान, ये देखिए अभी अजरबैजान, जॉर्जिया और क्या नाम है आर्मेनिया, यहाँ पर वॉर हो रखी थी, आपको पता है पूरे के पूरे। ये रहा ब्लैक सी, यहाँ पर क्रीमिया वाला, क्रीमिया वाला रीजन, ब्लैक सी ऊपर आपको पता है, यहाँ पर रशिया के कारण वॉर हो रही है, यूक्रेन और उसके कारण में हो रहा है। और ये देखिए अंकारा टर्की हो गया, और ये सीरिया, इराक, इजिप्ट, यहाँ का इजिप्ट का यदि नीचे जाएंगे तो ये देखिए एरिट्रिया हो गया, ये रहा सुएज कनाल वाला एरिया, ये रहा। तो कितने इंपॉर्टेंट है सारी चीजें आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यूएई ये रहा, ये सारी चीजें याद रखिएगा, एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा आपको मैप पे चीजें नजर में रहे, इसलिए यहाँ पर इतना थोड़ा सा मैंने टाइम लिया। अब आते हैं कहानी पे, जो हमारी वीडियो है उसके ऊपर। इसराइल को थोड़ा सा जूम करो तो ये वीडियो ये भी निकल कर आती है। इसराइल की लोकेशन दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए।
ये देखिए यहाँ पर एक गोलन हाइट्स है जिसको सीरिया से कब्जा कर लिया था किसने, वेस्ट, इसने क्या नाम है आपके इसराइल ने वॉर के अंदर में जीत लिया था। ये देखिए गाजा स्ट्रिप यहाँ पर है और एक ये है वेस्ट बैंक, यहाँ पर है जेरूशलम, जॉर्डन के साथ बॉर्डर लगती है। ये इसको बोलते हैं डेड सी। क्या है दोस्तों, ये डेड सी है। यहाँ पर क्या है, एक इसराइल के जब साउथ में जाएंगे तो यहाँ पर क्या होता है, नेगेव, नेगेव एक न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर है। और नेगेव क्या है दोस्तों, नेगेव क्या है, यहाँ का डेजर्ट इलाका है। याद रखिए डेजर्ट इलाका है। यहाँ पर सीरिया की तरफ से मिसाइल अटैक हुए इस न्यूक्लियर सेंटर पे। क्या हुए दोस्तों, मिसाइल अटैक हुए। और इसके रिटेलिएशन में, इसके रिटेलिएशन में इसराइल ने दमस्कस, यानी कि जो उनकी कैपिटल है, सीरिया की जो कैपिटल है दमस्कस, वहां पर क्या किया, अटैक कर दिया मिसाइल के द्वारा। अब यह बताया जा रहा है कि टेंशन इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि एक दूसरे के ऊपर में अटैक हो रहा है, मिसाइल्स का एक दूसरे के ऊपर में अटैक कर रहे हैं। इससे क्या हो सकता है, वो पूरा का पूरा एरिया, वो पूरा का पूरा रीजन बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो सकता है। अब वो उस एरिया, उस रीजन के डिस्टर्ब होने के कारण में दोस्तों क्या क्या चीजें हो सकती है, क्योंकि देखिए सीरिया के अंदर में आपका रशिया इन्वॉल्व है, रशिया इन्वॉल्व है, ईरान इन्वॉल्व है, अभी बताता हूं कैसे इन्वॉल्व है। और यहां पर इसराइल तो जो है छोटा भाई है, यूएसए का छोटा भाई है, तो दोनों के बीच में अगर कॉन्फ्लिक्ट है तो यहां पर रशिया और यूएसए फिर से दोनों के दोनों आमने सामने आ गए, पहली बात तो ये। और यूक्रेन और उधर तो चल ही रहे। दूसरा दोस्तों, अगर इस रीजन में थोड़ी सी भी इंस्टेबिलिटी होगी तो यहां पे सबसे बड़ी समस्या क्या होने वाली है, ये पूरे रीजन ऑयल के लिए बहुत ज्यादा फेमस है और ऑयल का प्रोडक्शन जैसे ही कम होगा दोस्तों, अगर रीजन में कोई भी डिस्टर्बेंस आएगी तो ऑयल का प्रोडक्शन कम होगा, उससे क्या होगा, प्राइसेस बढ़ेंगे और इसका डायरेक्ट असर किस पे, इंडिया पे। क्योंकि आज सुबह ही मैंने आपको करंट अफेयर के क्वेश्चन में कराया कि इंडिया अपना two third two third oil import करता है, कहां से, ये आपके गल्फ कंट्री से। अगर वो वीडियो नहीं देखी तो आज ही जाके वो वीडियो देख लेना, अभी जाके करंट अफेयर के एमसीक्यू कराते हैं, बहुत ही शानदार लोग उसमें आंसर देते हैं सभी के सभी, आप सभी आते हैं। तो ये रीजन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पूरी की पूरी कहानी मैंने बता दी है। और याद रखिएगा मेडिटेरेनियन सी याद रखिएगा, गाजा स्ट्रिप, ये सारी की सारी आपसे मैप बेस्ड क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ये देखिए ये फोटो है जो मिसाइल दागी गई थी, तो उसके अंदर में हुआ क्या, सदन, मैंने आपको बताया सदन इसराइल के ऊपर में जो आपका थर्सडे के अर्ली थर्सडे सुबह के ऊपर में सीरिया की क्या हुई, सीरिया से मिसाइल आई, दाग दी गई। और ये क्या है, न्यूक्लियर प्लांट है, याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। ये देखिए न्यूक्लियर प्लांट है, ये ये न्यूक्लियर प्लांट है किसका, इसराइल का। और वहां पर इन्होंने क्या कर दिया, मिसाइल दाग दी। अब दोस्तों आपको पता है जब वहां पर अगर मिसाइल दाग दी है तो ऑब्वियस सी बात है इसराइल ने भी रिटेलिएट किया होगा। और इसराइल ने क्या किया, मिसाइल सिस्टम अपना एक्टिवेट कर दिया। एक चीज थोड़ी सी आपको यहां समझाना चाहूंगा दोस्तों, आपने इंडिया के S four hundred air defence system के बारे में सुना होगा। तो एयर डिफेंस सिस्टम होता क्या है, यहीं पे देखिए इंटरलिंक करते जाइए। S four hundred air defence system सुना होगा, तो एयर डिफेंस सिस्टम क्या होता है, ये क्या होता है, जैसे मान के चलिए आपका ये पूरा एरिया है, यहां पर अगर कोई भी मिसाइल से अटैक करने की कोशिश करेगा तो आप एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट कर दोगे और यह क्या करेगा, उसको हवा में ही मार गिराएगा, यानी कि एयर डिफेंस सिस्टम बोलते हैं। और ऐसा ही इंडिया ने एस फोर हंड्रेड खरीदा है, किससे खरीदा है, रशिया से खरीदा है। किसकी ऑब्जेक्शन पे खरीदा है, यूएसए ने इस पे ऑब्जेक्ट किया है कि आपके ऊपर हम क्या लगा देंगे, काटसा लगा देंगे। दोस्तों लिंक करते हुए चलो, बहुत ज्यादा मतलब आपको ना मजा आएगा, आप कहोगे वाह, मतलब आंख बंद करोगे उसके बाद कहोगे अरे ये टॉपिक, अरे आन दो। और ये क्या बोला इसराइल ने बाद में बताया कि क्या नाम है, हमने भी क्या किया, अपना सारा का सारा किया। और बाद में सीरिया ने बोला कि वो तो क्या हुआ, गलती से आ गया था, गलती से आ गया था, हमने गलती, अब आपको क्या पता, वो तो कुछ कहने के लिए कुछ भी कहते हैं कि भैया गलती से आया, जानबूझ के किया, लेकिन न्यूक्लियर प्लांट के पास में अटैक होना दोस्तों बहुत बड़ी बात है, एक देश की सुरक्षा के लिए बहुत बड़ी बात है। और इसराइल बहुत छोटा सा देश है, लेकिन उसने अरब कंट्रीज के नाक में दम कर रखा है, हर किसी को क्या नाम है, क्या नाम है, वहां पे मिसाइल धड़ाक से मिसाइल दाग देता है पूरा का पूरा। इसीलिए आपने देखा होगा इंडिया को कहा जाता है कि इसराइल की तरह बनो और अपने पड़ोसी जो देश हैं, जो मुल्क हैं, उनके ऊपर में इसराइल की तरह तुरंत अटैक कर दो अगर हमारे ऊपर में कोई भी समस्या होती है। अब इसके पीछे की कहानी समझाता हूं आपको। इसके पीछे की कहानी क्या है, इसमें कहा जा रहा है ईरान का एंगल कहा जा रहा है कि ईरान का बहुत बड़ा रोल है। अब ईरान का रोल कैसे आया, थोड़ा सा समझिए इस चीज को, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब लिंक समझिए। ईरान का रोल क्या है, 11 अप्रैल के दिन, 11 अप्रैल के दिन नतांज नाम की एक जगह है, नतांज नाम की एक जगह है, कहां पर? ईरान में दोस्तों। कहां पर? ईरान में। ईरान के ऊपर में इसराइल ने अटैक किया था, इसराइल ने अटैक किया था दोस्तों, समझिए इस चीज को, इसराइल ने अटैक किया था। और यह कहा जा रहा है कि सीरिया से जो अटैक हुआ है, कल मिसाइली अटैक हुआ है इसराइल के ऊपर में, इस 11 अप्रैल वाले का बदला लेने के लिए हुआ है। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कि भाई ऐसा कैसे अटैक किया उन्होंने ईरान में, अटैक रिटेलिएशन हो रहा है कहां से? सीरिया से, ऐसा कैसे? तो दोस्तों आपको जान के हैरानी होगी, जो ईरान ग्रुप है, ये समझिए, जो मुस्लिम जो रिलीजन है, जो इस्लाम जो रिलीजन है, वो दो देशों, दो सेक्ट में बटा हुआ है, एक शिया और एक सुन्नी। ईरान जो है दोस्तों वो शिया कंट्री है। क्या है? शिया कंट्री है। इसीलिए इंडिया में सबसे ज्यादा शिया हैं, इसीलिए ईरान और इंडिया के रिश्ते हमेशा अच्छे रहते हैं, ठीक है दोस्तों। और इसीलिए और बाकी सारी सऊदी अरब कंट्रीज जो हैं वो क्या है, सुन्नी कंट्रीज हैं, तो इसीलिए ईरान और अदर कंट्रीज में रिश्ते भी खराब रहते हैं। अब सीरिया के जो प्रेसिडेंट साहब हैं बशर असद, बशर असद साहब जो हैं दोस्तों वो कौन है? शिया है। क्या है दोस्तों? शिया है। तो एक ये बताया जाता है कोहर्ट, यानी कि बैकड्रॉप में एक रिलेशन है ईरान का और यहां का, कहां का, सीरिया के प्रेसिडेंट साहब का बशर असद के बीच में। और इसलिए ईरान के कई सारे बेसिस बने हुए हैं कहां पर, सीरिया के अंदर में। और ये अलीज किया जा रहा है कि जो अटैक हुआ है इसराइल के ऊपर में, ये 11 अप्रैल के नतांज पे जो इसराइल ईरान ईरान के ऊपर में इसराइल ने अटैक किया था, उसका बदला लेने के लिए अटैक किया गया। आई होप चीजें लिंक हो रही होंगी, लिंक हो रही है ना। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आया होगा कि इसराइल ने ईरान पर क्यों अटैक किया 11? तो दोस्तों इसराइल क्या है, इसराइल क्या है, छोटा भाई है यूएसए का। अब यूएसए कभी कभार क्या होता है, छोटा भाई थोड़ा सा नाराज भी हो जाता है, थोड़ा सा चीजें दिखाने की कोशिश करता है। दरअसल क्या है, यूएसए दोबारा से ईरान के साथ में डील में वापस जाने की कोशिश में लगा हुआ है। अब इस चीज को डिस्टर्ब करने के लिए इसराइल ने क्या किया, ईरान के न्यूक्लियर प्लांट के ऊपर में अटैक किया और वो कह रहा है कि हम ईरान को न्यूक्लियर अचीव करने नहीं देंगे, न्यूक्लियर जो पावर है उसको नहीं बनने देंगे। ईरान कह रहा है भाई ये कैसी दादागिरी है, हम तो सिर्फ और सिर्फ चाहते हैं इसलिए कि हमारे सिविल डिफेंस के लिए, हमारे सिविल जो लोग हैं उनके यूज के लिए हम न्यूक्लियर को डेवलप करना चाहते हैं। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चीज, एक चीज बताता हूं कि देखिए डिस्क्रिमिनेशन किस लेवल का, अलग लेवल की दादागिरी। यूएसए कहता है कि मेरे अलावा और कुछ चुनी हुई कंट्रीज के अलावा उनको किसी को भी मैं न्यूक्लियर पावर नहीं बनने दूंगा। 1967 के अंदर में एनपीटी एक ट्रीटी लेकर आए, उन्होंने बोला कि अब तक जो जो कंट्रीज न्यूक्लियर पावर हो चुकी है, वो वो रहेंगे, आगे आने वाले समय कोई भी न्यूक्लियर पावर नहीं होगी, उसको हम रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे। इंडिया ने उस ट्रीटी को अभी तक साइन नहीं किया, कहा कि पागल हो गए हो क्या, अजीब दादागिरी है, हमारे बगल में चाइना है, हमारे बगल में पाकिस्तान है, वो हमारे ऊपर अटैक कर दे, हम क्या करेंगे, उसका जवाब कैसे देंगे। इसलिए उन्होंने कहा हम साइन ही नहीं कर रहे। आपकी क्या कर रहे हैं, एनपीटी को हम साइन नहीं कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, क्लियर है, समझते जाइए, बहुत इंटरलिंक करके वे चीजें चल रही है। मैं बहुत फ्लो में आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको इंटरलिंक कर सकूं, हर एक क्वेश्चन का आंसर इंटरलिंक कर सकें। तो इसराइल यूएसए का रिलेशन, ईरान का रिलेशन, और दोस्तों एक बहुत ज्यादा इस बार आपके प्रीलिम्स के लिए है, यूएसए प्लस ईरान के बीच में जो डील हुई थी उसका ये होमवर्क भी आपके लिए, वो उस डील के बारे में बताइए। दरअसल क्या होता है, ओबामा साहब से पहले ईरान के ऊपर में सैंक्शंस लगे हुए थे कि वो न्यूक्लियर प्लांट कर रहे हैं, ठीक है, न्यूक्लियर वेपन्स बना रहे हैं। फिर क्या हुआ, ओबामा साहब आए, पी फाइव कंट्री प्लस में जर्मनी ने मिलकर उनके साथ समझौता किया, ज्वाइंट कॉम्प्रिहेंशन प्लान समझौता किया। फिर उसके बाद में ट्रंप साहब आए, उन्होंने ट्रांस उससे वापस आ गए और उनके ऊपर में क्या लगा दिए, सैंक्शंस लगा दिए। क्या लगा दिए, ईरान के ऊपर में सैंक्शंस लगा दिए। अब इन सैंक्शंस का दोस्तों इंडिया पे बहुत डायरेक्ट असर पड़ा था और लिंक करके बता चुका हूं, इंडिया यो ये सैंक्शंस लगाए और यूएसए ने बोला कि इंडिया भैया अब आप ईरान से ऑयल नहीं खरीदोगे, और इंडिया ने ऑयल खरीदने बंद कर दिए। उसके कारण क्या हुआ दोस्तों, इंडिया के यहाँ पर प्राइसेस जो है ऑयल के बढ़ गए हैं, और जो आप और हम महंगाई देख रहे हैं उसके पीछे ये सारा का सारा रीजन भी है दोस्तों। तो ये चीजें समझिए, इंटरलिंक करके समझिए। अब बात आती है कि इसराइल ने जो अटैक किया, इसराइल ने जो अटैक किया वो कहां पर किया, दमस्कस नाम की एक जगह है, उससे 40 किलोमीटर दूर है दुमेर। दरअसल समझिए, सीरिया की कैपिटल का नाम है दमस्कस, उससे 40 किलोमीटर दूर है दुमेर, जो एक आर्मी बेस, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आर्मी बेस है। वहां पर क्या किया, इसराइल ने अटैक किया। लेकिन सीरिया ये कह रहा है, या सीरिया ये कह रहा है कि नहीं, हमने क्या किया था वहां पे, उनके यहाँ पे मिसाइल आने से पहले हमने थोड़ा बहुत करके अपना एयर डिफेंस सिस्टम हमने एक्टिवेट कर दिया, तो उनकी मिसाइल को मार गिराया था। फिर भी बताया जा रहा है कि चार जो हैं आर्मी पर्सन घायल हैं, कहाँ के, सीरिया के। अब ये पूरा का पूरा जो रीजन है दोस्तों, ये कॉन्फ्लिक्ट जो है, ये आने वाले समय में और ज्यादा प्रॉब्लम्स को एग्जैजरेट कर सकता है, बढ़ा सकता है। कैसे, सोचिए, अगर फुल फ्लेज वॉर सीरिया और इसके बीच में हो जाती है तो उससे प्रॉब्लम क्या होगी, यूएसए का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है, यूएसए का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है, यहां पर रशिया का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट हो गया दोस्तों। यहां पर किसका इन्वॉल्वमेंट हो गया, रशिया का, यहां पर, यहां पर डायरेक्ट सीरिया में इन्वॉल्वमेंट हो गया, ईरान का यहां पर डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है, और ये दोनों के दोनों मिलके किसके, और यहां पर क्या हो गया, ये रहा आपका यूएसए, इधर मतलब आपके उधर क्या में इसराइल की तरफ अगर आ जाए यूएसए रहा इसराइल, तो ये क्या हो जाएगा, डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट बायपोलर वर्ल्ड की तरफ दोबारा हम बढ़ते जाएंगे, बायपोलर वर्ल्ड की तरफ में दोबारा हम बढ़ते जाएंगे, क्योंकि दोस्तों अभी आने वाले समय में यूएसए वर्सेस रशिया बहुत ज्यादा हो रहा है, ठीक है। और इसके दो मल्टीफोल्ड इफेक्ट इंडिया के ऊपर में होने वाले हैं, ये आपके प्रीलिम्स के लिए और मेंस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। मल्टीफोल्ड इफेक्ट क्या होने वाले हैं, अब इंडिया को चूज करना पड़ेगा। अगर दो सोचिए कि मल्टीफोल्ड इफेक्ट मतलब बाइपोलर दोबारा से हो जाए तो इंडिया को या तो रशिया और या तो यूएसए। और जहां पे भी ऐसा होगा कुछ ना किसी को छोड़ना पड़ेगा, किसी को साथ लेना पड़ेगा। नुकसान किसका है? इंडिया का है। और दूसरा दोस्तों, दूसरा इंडिया के लिए सबसे बड़ा नुकसान क्या होगा? ऑयल के प्राइसेस, ऑयल के प्राइसेस। और उस दूस, और तीसरी चीज दोस्तों, ईरान में इंडिया क्या बना रहा है? इंडिया अपना चाबहार पोर्ट बना रहा है, उस पर नुकसान होगा। अफगानिस्तान में इंडिया के जो डेवलपमेंट्स है उस पर नुकसान होगा। यानी कि एक तरीके से यहां पर जो भी होगा इंटरलिंक्ड है किससे? इंडिया से। कैसे? दोनों तरीके से, पॉलिटिकली भी और इकोनॉमिकली भी। इकोनॉमिकली भी बता दिया ऑयल। दोस्तों ये चीजें लिंक करके रखा करो, हमेशा याद रखना ये सारी चीजें। और मैप बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी आपको मैंने बताया दमस्कस क्या है, सीरिया की कैपिटल है, और उससे 40 किलोमीटर दूर दुमेर के ऊपर में क्या हुआ, अटैक किया। ये वर्ड्स आपसे स्पेसिफिक पूछ लेंगे, दुमेर रिसेंटली सीन इन न्यूज कहां पर है, तो आपको पता होना चाहिए ये कहां पर है, सीरिया के अंदर में है। कहां पर है दोस्तों? सीरिया के अंदर में है। दमस्कस कहां की कैपिटल है? सीरिया की कैपिटल है। तो ये पूरा का पूरा मैंने आपके सामने शेयर करने की कोशिश करी थी, और मैं पेन दोबारा से चेक चेंज कर लेता हूं। मैप के साथ साथ रिलेट करके कहानी की तरह समझा रहा हूं, अगर इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, और ये भी बताता जा रहा हूं कि इंडिया के ऊपर में असर क्या होगा। दोस्तों मैप पे फिर देख लो, मेडिटेरियन सी ये रहा, लेबनान दोस्तों ये रहा, इसराइल दोस्तों ये रहा, ये रहा आपका देखिए दमा, दमस्कस हो गया, ये सुवेदा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, और ये देखिए इदबिल, इदलिब बोल लीजिए, इदलिब दोस्तों बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है, यहां पर पूरा का पूरा जिहादिस्ट रहते हैं, पूरे के पूरे रेबल रहते हैं जो। अब देखिए यहां पर देखिए किसी को टर्की बैक कर रहा है, किसी को कुर्द्स, ये देखिए कुर्द्स यहां पर है, सारे के सारे कुर्द्स यहां पर हैं। ये यूफ्रेट्स जो रिवर है वो कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इराक के साथ बॉर्डर लगती है। और ये देखिए ये सीरिया यहां पर है, अलिप्पो, अलिप्पो से तो डायरेक्ट यूएससी यूपीएससी के प्रीलिम्स में क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे क्वेश्चन नहीं पूछ सकते हैं कि इसराइल की बॉर्डर किस किस के साथ लगती है, सीरिया की बॉर्डर किस किस के साथ लगती है, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। तो मैंने आपको बताया कि चार जो है सोल्जर्स उनकी डेथ हो गई है, बल्कि सी, सी, क्या कहना मैं सीरिया तो ये कह रहा है कि हमने भैया एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिवेट कर दिया था, एक भी मिसाइल यहाँ तक नहीं पहुंची, लेकिन ये बताया गया कि चार सोल्जर्स की वहां पर क्या हुई है, घायल हुए हैं, डेथ नहीं हुई, घायल हो गए हैं। और दुमेर याद रखना दोस्तों, दुमेर कहां पर है, आपके सीरिया के अंदर में है, और ये लगातार चलता रहता है। Surface to air missile system होता है, सरफेस टू एयर, मैंने आपको बताया सरफेस टू एयर का मतलब क्या होता है कि जैसे ही मान के चलिए आपके एयर में कोई भी चीज आती है तो आपके सरफेस से मिसाइल वहां पर क्या करेगी, टारगेट कर लेगी दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। और नेगेव डेजर्ट वाला चीज याद रखना, नेगेव डेजर्ट, नेगेव डेजर्ट याद रखना, आपके एग्जाम में पूछ लेंगे। दिमोना जो सिटी है कहां पर है, नेगेव के अंदर में और इसराइल कंट्री के अंदर में आता है, ठीक है दोस्तों। और ये चीज हुई क्यों, सीरिया के अंदर में क्यों हुआ, ईरान और इसराइल का जो क्या चल रहा है, पंगा चल रहा है। और सीरिया क्या है, की अलायंस है किसका, ईरान का की अलायंस है दोस्तों, ठीक है। और 11 अप्रैल को मैंने आपको बताया था नतांज नाम की एक जगह है, न्यूक्लियर फैसिलिटी है, जहां पर न्यूक्लियर पावर प्लांट लगा हुआ है, किसका, ईरान का, ईरान का, वो काम कर रहा है वहां पर। और उसको क्या करना है, वहां पर अटैक कर दिया इसराइल ने। इसराइल ने बोला है कि हम किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से ईरान को न्यूक्लियर पावर नहीं बनने देंगे दोस्तों। तो अब आपके लिए देखिए, हमने सीरिया देख लिया, इसराइल देख लिया भैया, और वर्ल्ड में इन सबको भी देख लिया। बात आती है ईरान, तो ये देखिए ईरान देख लीजिए, ये बुशहर हो गया, इस्फहान हो गया, ये रहा नतांस, ठीक है, तेहरान इसकी कैपिटल है, याद रखिए। ये देखिए अफगानिस्तान, ये रहा सीरिया, ये देखिए ये रहा सीरिया, ये रहा इराक। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से दोस्तों, और इसका लोकेशन मैप पर याद करके रखिएगा, इसका लोकेशन मैप पर याद रखिएगा। तो आने वाले समय में दोस्तों इंडिया के ऊपर में इसका बहुत ज्यादा असर पड़ सकता है। अब देखिए इंडिया से जब वेस्ट की तरफ जाएंगे तो ये सारा का पूरा, ये जो पूरा रीजन है ना दोस्तों, ये पूरे वर्ल्ड में कौन पावरफुल रहेगा उसको डिसाइड करता है, और इकोनॉमी कैसी चलेगी पूरे वर्ल्ड की वो कैसे डिसाइड करता है, क्योंकि मैक्सिमम जो ऑयल है यहीं से आता है। यहाँ की इंस्टेबिलिटी क्या डिसाइड करेगी दूसरे कंट्रीज की इकोनॉमिक। अब इंडिया के लिए क्या-क्या नुकसानदायक हो सकता है, सारी चीज आपसे डिस्कस कर चुका हूं। इसका देखना वाला आने वाले समय होगा, क्योंकि कहीं ऐसा तो नहीं है कि सही में हम वर्ल्ड वॉर थ्री की तरफ से बढ़ रहे हैं, कि बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है, अलग अलग कंट्रीज अलग अलग जगह पे अलग अलग लड़ने में लगी हुई हैं, अलग अलग कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, कोई इसको सॉल्व करने के लिए नहीं है। रशिया और क्या नाम है यूएसए तो ऑलमोस्ट बिल्कुल आमने सामने हो चुके हैं। तो आने वाले समय में देखना है कि ये सारी चीज़ें क्या हैं। ये रीजन दोस्तों हर बार न्यूज़ में बना रहता है किसी ना किसी कारणों से, चाहे यूएई का स्पेस क्राफ्ट मिशन हो, यमन हो, यहाँ पे सऊदी अरेबिया हो, कुवैत हो, ये सारी चीज़ें प्लीज़ मैं आपसे फिर कहूँगा दोस्तों, प्लीज़ मैप को जरूर प्रिपेयर कर लेना, आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है दोस्तों। तो ये इन शॉर्ट जो पूरी की पूरी न्यूज़ थी मैंने आपके साथ में डिस्कस करने की कोशिश करी, एक कहानी के रूप में इंटरलिंक करते हुए चाहिए समझाने की कोशिश करी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट जरूर करना। कमेंट का मैं वेट कर रहा हूँ आप सभी के लिए, ठीक है। ये चारों के चारों चैनल अपने हैं, आपके अपने चैनल है, इनको चारों को चैनल सब्सक्राइब कर लेना। ट्वेंटी बुक्स का ऑफर चल रहा है, UPSC CSE mega subscription offer चल रहा है दोस्तों। वन ईयर का अगर आप प्लान लेते हैं तो दो हज़ार बाईस तक के प्रीलिम्स का एक्सेस मिल जाएगा। टू ईयर का अगर आप प्लान लेते हैं तो दो हज़ार तेईस तक के प्रीलिम्स का एक्सेस मिल जाएगा। आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। कोड क्या अप्लाई करना है, P R A S H ये कोड अप्लाई करना है आप सभी को। लोन भी ले सकते हैं आप सभी, जो एक साथ फीस पे नहीं कर सकते वो लोन भी ले सकते हैं। जीरो प्रोसेसिंग फीस है, जीरो इंटरेस्ट रेट है, दो घंटे में अप्रूव हो जाएगा, no hidden charges, minimum paper work है। आप सभी के फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट क्या होता है दोस्तों, हर संडे को होता है सुबह ग्यारह बजे, आप सभी के ज्वाइन कर सकते हो। दूसरा दोस्तों, कल मैं क्या करने वाला हूँ, स्पेशल क्लासेस ले रहा हूँ मॉक की, सबके सबको जुड़ना है उसके अंदर में, ठीक है। कल सुबह मॉक का टेस्ट होने वाला है, ग्यारह बजे से शुरू कर देंगे, सबको जुड़ना है उसके अंदर। और संडे को हम एक मैराथन सेशन रखेंगे, कहाँ पर, ऐप पर। जल्दी से जाना, फॉलो कर लेना सभी के सभी मेरे को वहां पर। बस कोड क्या करना है, अप्लाई करना है अनलॉक करने के लिए। कोड आपको भैया यही पी आर ए एस एच हर जगह पे अप्लाई करना है। प्लस की क्लासेस आइकॉनिक क्लासेस हैं दोस्तों, दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है, यहाँ पे आपको गाइड मिलते हैं, पर्सनल कोच मिलते हैं, जो क्वेश्चन आंसर राइटिंग सिलेबस से लेके हर चीज में आपको हेल्प करने। ऑप्शनल की क्लासेस भी चलती हैं, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। बस कोड हर जगह क्या लगेगा, P R S H. Combo क्या है, जीएस प्लस में ऑप्शनल दोनों का है। Current affairs की टेस्ट सीरीज चली रही है। सुबह रोज मेरा साढ़े छः बजे एक सेशन होता है, फिर सात बजे एक सेशन होता है, उन दोनों सेशन में जुड़िए। अगर आप वीडियो नहीं देखते हो तो देखा करो, उनकी पीडीएफ मैं Telegram Channel पर शेयर कर देता हूँ। Telegram Channel का नाम क्या है, Unacademy Prashant Tiwari. Ten percent discount के लिए कोड अप्लाई करना, वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। थैंक यू सो मच दोस्तों, अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ते रहिए। अगर कोई डाउट है आपका तो आप मेरे से Telegram Channel पर जुड़ सकते हैं, आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके उस डाउट को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।